हेलो स्टूडेंट्स, Allahabad University की तरफ से कट ऑफ आने का सिलसिला जारी है। इसी क्रम में काफ़ी सारे कोर्सेज़ की आज कट ऑफ जारी कर दी गई है सात अक्टूबर को, जिसकी काउंसलिंग आठ अक्टूबर से दस अक्टूबर तक चलेगी, जिसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको डिटेल में देने वाले हैं। किन किन स्टूडेंट्स को काउंसलिंग करवानी है, कितने मार्क्स वाले स्टूडेंट्स को काउंसलिंग करानी है, ठीक है, वो सारी अपडेट आपको इस वीडियो में देंगे। इसलिए चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली सारी अपडेट एंड नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और कोई भी अपडेट आए तो आपसे छूटे ना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं एमएससी फिजिक्स की कट ऑफ से, ठीक है। एमएससी फिजिक्स में ऑल कैटेगरी की जो कट ऑफ आई है, ऑल कैटेगरी में वो स्टूडेंट जिनके 163 या 163 से अधिक मार्क्स हैं एमएससी फिजिक्स में, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल, ओबीसी, डब्ल्यू एस सी, अगर आपके 163 या 163 से अधिक मार्क्स हैं तो आप 8 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ आई है एमएससी फिजिक्स में 152 एंड अबव। अगर आपके ओबीसी कैटेगरी से हैं और 152 या 152 से अधिक मार्क्स हैं एमएससी फिजिक्स में, तो आप भी अपनी काउंसलिंग 8 से 10 अक्टूबर के बीच में करवा सकते हैं। उसके बाद एससी कैटेगरी की कट ऑफ आई है, एससी कैटेगरी में 123 एंड अबव। अगर आपके एससी कैटेगरी से हैं और 123 या 123 से अधिक मार्क्स हैं एमएससी फिजिक्स में, तो इसकी काउंसलिंग आप करवा सकते हैं 8 से 10 अक्टूबर के बीच में। उसके बाद एसटी ऑल कैंडिडेट रहेंगे। इसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कट ऑफ आई है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वो स्टूडेंट्स जिनके एमएससी फिजिक्स में 153 या 153 से अधिक मार्क्स हैं, तो आप भी अपनी काउंसलिंग 8 से 10 अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। इसके बाद MA journalism and mass communication की कट ऑफ आई है। MA journalism and mass communication में वो स्टूडेंट्स ऑल कैटेगरी के पहले कट ऑफ जान लेते हैं। ऑल कैटेगरी में वो स्टूडेंट जिनके 132.60 या 130, 132.60 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग 8 से 10 अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। ऑल कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, डब्ल्यूएस, एससी सभी कैटेगरी के स्टूडेंट आ जाते हैं। इसके बाद MA journalism and mass communication में एससी कैटेगरी कट ऑफ आई है। एससी कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 88 या 88 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं 8 से 10 अक्टूबर के बीच में। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एमए एमएससी ज्योग्राफी की कट ऑफ आई है। MA M A, MA MSc geography में ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट्स जिनके 186 या 186 से अधिक मार्क्स हैं, चाहे वो किसी भी एक कैटेगरी से हो, जनरल से हो, ओबीसी से हो, ईडब्ल्यू से, एससी हो, एससी से हो, तो वो अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं 8 से 10 अक्टूबर के बीच में। उसके बाद एमए एमएससी ज्योग्राफी में एससी कैटेगरी कट ऑफ आई है। एससी कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 138 या 138 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग 8 से 10 अक्टूबर में के बीच में करवा सकते हैं। उसके बाद एसटी कैटेगरी कट ऑफ आई है एमए एमएससी ज्योग्राफी में। एसटी कैटेगरी में अगर से हैं आप और आपके 108 या 108 या 108 से अधिक मार्क्स हैं, तो इसकी भी काउंसलिंग आप 8 से 10 अक्टूबर में करवा सकते हैं। उसके बाद एमए एमएससी स्टैटिस्टिक्स की कट ऑफ आई है। इसमें ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 132 या 132 से अधिक मार्क्स हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल से, ओबीसी से हो, ईडब्ल्यू से, एससी से हो, ऑल कैटेगरी, ऑल कैटेगरी की कट ऑफ है ये एमए एमएससी स्टैटिस्टिक्स की, तो 132 या 132 से अधिक मार्क्स हैं, तो इसकी काउंसलिंग आप 8 से 10 अक्टूबर के बीच में करवा सकते हैं। उसके बाद एमए एमएससी स्टैटिस्टिक्स की जो कट ऑफ है ओबीसी कैटेगरी की, ओबीसी कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 122 या 122 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग 8 से 10 अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। ये ओबीसी कैटेगरी की थी। इसके बाद एससी कैटेगरी की है।
एससी कैटेगरी में ऑल कैंडिडेट रहेंगे और एसटी भी ऑल कैंडिडेट रहेंगे। एससी एसटी ऑल का अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं आठ से दस अक्टूबर के बीच में। ये M M S C statistics की कट ऑफ थी जो इस वीडियो में बताई। आगे बढ़ते हैं, आगे कट ऑफ में देखते हैं किसकी कट ऑफ है। आगे जो कट ऑफ है वो एमएससी बॉटनी की है। एमएससी बॉटनी में ऑल कैटेगरी की जो कट ऑफ आई है, ऑल कैटेगरी में वो स्टूडेंट जिनके 166 या 166 से अधिक मार्क्स हैं, वो चाहे किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल से, ओबीसी से हो, ईडब्ल्यू से, एससी से हो, तो वो अपनी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। उसके बाद एमएससी बॉटनी में ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ आई है। ओबीसी कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके एक सौ पचास या एक सौ पचास से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। उसके बाद एमएससी बॉटनी में एससी कैटेगरी कट ऑफ आई है। एससी कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 139 या 139 से अधिक मार्क्स हैं एमएससी बॉटनी में और वो एससी कैटेगरी से हैं, तो आप भी अपनी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। एसटी ऑल कैंडिडेट रहेंगे एमएससी बॉटनी में। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके एमएससी बॉटनी में 153.9 या 153.9 से अधिक मार्क्स हैं, तो आप भी अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं आठ से दस के बीच में। इसके बाद MSc agriculture botany cut off आई है। एमएससी एग्रीकल्चर बॉटनी में ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट्स जिनके एक सौ दस या एक सौ दस से अधिक मार्क्स हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, तो आप भी अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं आठ से दस अक्टूबर के बीच में। उसके बाद एमएससी एग्रीकल्चर बॉटनी में ओबीसी कैटेगरी कट ऑफ है 92 एंड अबव। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं और आपके एमएससी एग्रीकल्चर बॉटनी में 92 या 92 से अधिक मार्क्स हैं, तो आप भी इसकी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में करवा सकते हैं और एससी ऑल कैंडिडेट रहने वाले हैं। इसके बाद MA medieval and modern history की कट ऑफ है। इसके बाद ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 173.40 या 173.40 से अधिक मार्क्स हैं और चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, general, OBC, EWS, SC, MA medieval and modern history में, तो इसकी काउंसलिंग आप आठ से दस अक्टूबर के बीच में करवा सकते हैं। चलिए आगे कट ऑफ जानते हैं। आगे का जो कट ऑफ आई है, आगे इसके बाद आई है एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस की। एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस में ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट्स जिनके 122 या 122 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो भी अपनी काउंसलिंग कल 8 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में करवा सकते हैं। ऑल कैटेगरी में सभी कैटेगरी के स्टूडेंट आ जाते हैं। उसके बाद ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ आई है। ओबीसी ऑल कैंडिडेट रहेंगे, एससी ऑल कैंडिडेट रहेंगे और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस में 104 या 104 से अधिक मार्क्स हैं, तो आप भी अपनी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। उसके बाद एमएससी बायोकेमिस्ट्री कट ऑफ आई है। एमएससी बायोकेमिस्ट्री में ऑल कैटेगरी के वो स्टूडेंट जिनके 168 या 168 से अधिक मार्क्स हैं, चाहे वो जनरल से हों, ओबीसी से हों, ईडब्ल्यू से, एससी से हों, तो आप अपनी काउंसलिंग आठ से दस के बीच में करा सकते हैं। उसके बाद एससी कैटेगरी कट ऑफ आई है एमएससी बायोकेमिस्ट्री में, तो अगर आपके एससी कैटेगरी से हैं और आपके एमएससी बायोकेमिस्ट्री में 110 या 110 से अधिक मार्क्स हैं, तो इसकी काउंसलिंग आप आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। उसके बाद एसटी कैटेगरी कट ऑफ है 110 एंड अबव, 110 या 110 से अधिक मार्क्स हैं आपके एमएससी बायोकेमिस्ट्री में और आप एसटी कैटेगरी से हैं, तो इसकी काउंसलिंग आप करवा सकते हैं आठ से दस के बीच में। इसके बाद एमएससी बायोकेमिस्ट्री में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कट ऑफ है 153 एंड अबव। अगर आपके एक सौ तिरपन या एक सौ तिरपन से अधिक मार्क्स हैं एमएससी बायोकेमिस्ट्री में और आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं, तो इसकी काउंसलिंग आप आठ से दस अक्टूबर के बीच में करा सकते हैं। ये आपकी पूरी मेन कैंपस की कट ऑफ थी काउंसलिंग के लिए, जिसकी काउंसलिंग आठ से दस अक्टूबर के बीच में चलेगी। तो ये सारी काउंसलिंग की कट ऑफ है। आगे और को जो कट ऑफ आएगी उसकी अपडेट मिलती रहेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।